लोहरदगा के ललित नारायन स्टेडियम में साहु परिवार और लोहरदगा जिला क्रिकेट एसोशियेशन के द्वारा आयूजित साधिवस्तिये श्रीमाद भागवत कथा के चोथे दिन कथा वाचिका जया किशोरी ने वामन अवतार का प्रसंग सुनाया जहां भागवान के वामन अवतार के रूप में बालक स्वरूप में मनमुहक छवी वाले बालक को देखकर लोग मंत्र मुग्द हो गये। जया किशोरी ने श्रीमत भागवत कथा के माध्यम से लोगों में भागवान के प्रती भगती का संच्वार किया। इस मौके पर मंत्री बादल पत्रलेक राजसभासांसद धीरत साहू समीत बड़ी संख्या में भगत उपस्ति थे। जहां सभी ने जया किशोरी द्वारा गाय गय भजनों पर जूमते नजर आये। न्यूजविंग के लिए लोहर दग्गा से प्रितम कुमार की रपोर्ट। झाल